नमस्कार, मैं नंदन, आप देख रहे हैं Ek News24। देखिए, सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं बीजेपी का फायर ब्रांड प्रवक्ता सुमित शशांक जी। बातें करेंगे रोहिणी आचार्य के बयान। आप लोगों के दिल में तीर की तरह चुभते हैं उनके बयान। फिर से उनका बयान आया था कि सम्राट चौधरी को लेकर कि उनकी बेटी जो है, उनकी बेटियां और बेटे जो है वो उनके हैं या पड़ोसी के। ऐसे बयान आते हैं, वो भी उनके बेटे, उनकी बेटी के तरफ से, जो कि बिहार की गद्दी संभाल चुके हैं एक समय पर।
देखिए, इस प्रकार की बकवास और निम्न स्तरीय बातों पर टीका टिप्पणी जो है वो उचित नहीं है। मानसिक संतुलन, संतुलन जो है उनके पूरे परिवार का खराब है और निम्न नीच घटिया किस्म की जो बातें हैं उसकी उम्मीद जो है ऐसे ही लोगों से की जा सकती है। इस पर बहुत ज़्यादा इन विषयों को तूल देने की आवश्यकता नहीं है। कहीं ना कहीं नीचता की हद से गिर करके और किसी व्यक्ति के परिवार पर और किसी बड़े नेता के परिवार पर ये लोग टिप्पणी इसलिए करते हैं क्योंकि इनका जो परिवार है ना, ये भ्रष्टाचारियों का परिवार है, लुटेरों का परिवार है, बिहार को लूटने वालों का परिवार है और कहीं ना कहीं बिहार में संगठित अपराध करवाने वालों का परिवार है। तो ये परिवारवाद की मंडली और लुटेरों और भ्रष्टाचारियों की मंडली है। ये सिर्फ दूसरों को गाली देना जानते हैं और गाली देने में ही ऐसे लोग जो हैं उनको प्रसिद्धि प्राप्त होती है। तो ये किसके नेता हैं, ये तय करना है कि ऐसे लोग जो है ना, रोहिणी जी को तो कोई जानता भी नहीं है और उसकी, उनके विषय में बहुत ज़्यादा बात करने की आवश्यकता भी नहीं है। बात अगर होती है तो लालू जी के विषय में होती है। लालू जी कौन है? भ्रष्टाचारियों के मुखिया, चारा चोरों के मुखिया, अलकतरा पीने वालों, पीने वाला जो गिरोह है उसके मुखिया, स्कूटर पर भैंस लाद के ले जाने वाले, यही तो है। इससे ज़्यादा क्या है?
लेकिन, लेकिन इस बात से क्या आप सहमति जताते हैं कि लालू प्रसाद यादव ने निम्न जाति के लोगों को, उन स्तर के लोगों को ऊपर उठाने का काम किया, दलितों को ऊपर उठाने का काम किया है?
देखिए, लालू जी के कारण बिहार में कहीं ना कहीं जो भी लोग समाज के अंतिम पायदान पे खड़े थे उनको जमीन में दफन करने का काम लालू जी ने किया है। लालू जी ने गरीबों के सपनों को लूटने का काम किया है। गरीबों के सपनों का अगर कोई लुटेरा है और गुंडा पार्टी का कोई मुखिया है, उस व्यक्ति का नाम है लालू यादव। और पूरा बिहार इस बात को सिर्फ एक ही चीज को तय करने में लगा रहता है कि गुंडों की पार्टी की पार्टी में गुंडे। अब ये बिहार इस बात को तय करने में लगा है। आरजेडी क्या है? गिरोह तो है, ये गिरोह है, ये गिरोह है बालू माफिया, भू माफिया, शराब माफिया का। एक से बढ़कर एक अपराधी, एक से बढ़कर एक कहीं ना कहीं विभिन्न घटनाओं में संलिप्त लोग, जिनको इन लोगों ने टिकट देने का काम किया, जो कि आम जनता के मध्यम तबके से आने वाले लोगों के का सपना जो है जिन लोगों ने चकनाचूर किया हो, मध्यम तबके से आने वाले जो लोग हैं उनके बच्चों का अपहरण करने वाला जो गिरोह हो, वैसे ही लोगों गिरोहों के जो सरगना हैं उनको तो टिकट देते हैं ये।
चलिए, हमने राज्य स्तर पर बात किया, थोड़ा राष्ट्र स्तर पर आते हैं। Congress एक समय पर या फिर कुछ लोग तो ये भी मानते हैं कि अभी के समय में भी राष्ट्र की सबसे बड़ी पार्टी है Congress, वहाँ पर प्रियंका गांधी का मंगलसूत्र वाला बयान आता है, उससे आप वाकिफ तो होंगे ही, क्या कहेंगे उस बयान को लेकर?
देखिए, राहुल जी के जो ये भाई हैं जो अभी बयान दे रहे थे, अरे सॉरी, वो जो उनकी बहन है, तो
अच्छा, गलती से निकला या फिर
नहीं नहीं, ये जो उनकी बहन है प्रियंका गांधी जी, वो जिस प्रकार का बयान देती हैं, उन उनसे सिर्फ इतना मैं जानना चाहता हूं कि इटली में कौन मंगलसूत्र पहनता था जो मंगलसूत्र बचाने की बात करती हैं। और रही बात देश के माताओं बहनों के सम्मान की लड़ाई लड़ने की, देश के माताओं बहनों की अस्मिता की रक्षा करने की, तो भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने तो न जाने कितने असंख्य अम, अमर असंख्य बलिदानों के पश्चात आज भारतीय जनता पार्टी खड़ी हुई है। माँ वो अलौकिक शब्द है जिसके स्मरण और उच्चारण मात्र से ही मनुष्य का कहीं ना कहीं मनुष्य की सारी पीड़ा जो है वो समाप्त हो जाती है। और ये लोग तो एक माँ को गाली दिलवाने वाले लोग हैं, ये लोग तो दलितों की माँ को गाली दिलवाने वाले लोग हैं, और ये ऐसे लोग हैं जिनको आदिशक्ति माँ जगदम्बा की जब पूजा होती है तो नवरात्र के पर्व में ये कहीं ना कहीं ऊट पटांग हरकतें किया करते हैं, ये सनातन को समाप्त करने वाले लोग हैं।
चलिए, हमने हमने बात किया Congress पर। Congress ये भी दावा करती है, राहुल गांधी भी कहते हैं कि हमारी माँ देश के लिए कुर्बान हो गई, हमारे पिता देश के लिए माँ नहीं, माफ़ करिएगा, हमारी दादी देश के लिए कुर्बान हो गई, हमारे पिता देश के लिए कुर्बान हो गए, हमारे Congress, कितने सारे Congress के स्वतंत्रता सेनानी भी थे, फ्रीडम फाइटर्स भी थे जो देश के लिए कुर्बान हुए थे। तो क्या वो वही तो Congress अभी भी चल रही है ना फिर?
देखिए, देश को लूटने वाली एक पार्टी है, उस पार्टी का नाम है Congress, जो कि टुकड़े टुकड़े गैंग की गोद में बैठ करके जिसका जन्म होता है। भारत के में और कहीं ना कहीं देश में जब कभी भी नारे लगते हैं कि भारत तेरे टुकड़े होंगे, इंशा अल्लाह इंशा अल्लाह, तो इस मदरसा छाप गुंडा तंत्र को कौन आगे फलीभूत करने वाला व्यक्ति है? ये Congress पार्टी के ही तो लोग हैं। कसाब को जब फांसी की सजा हो जाती है तो कसाब के लिए उसको प्राण दंड जो है उस उससे माफी दिलवाने के लिए यही सोनिया गांधी जो है ना, इनके दो सलाहकार जाते हैं और और आवेदन करते हैं। तो ये कैसे लोग हैं? आतंकियों की वकालत करने में सबसे अगर नंबर वन कोई पार्टी है तो वो Congress पार्टी है।
लेकिन इस बात से आप सहमति जताते हैं कि नहीं कि इंदिरा गांधी को जो लेकर कहा जाता है कि देश के लिए कुर्बान हुई, राजीव गांधी को लेकर भी कहा जाता है देश के लिए कुर्बान हुए?
अरे देखिए, मैं आपसे सिर्फ एक दो सवाल पूछूंगा, आपको बताना पड़ेगा, बताइए, और पूरा देश जो सुन रहा है इस चैनल के माध्यम से उनसे मैं पूछता हूं कि Congress के एक नेता ने कश्मीर में कहा कि जो भी अगर Congress की सरकार बनती है तो एक भी जितने भी लोग आतंकी घटनाओं में जिनकी भी जो लोग भी आतंकवाद और जो भी आतंकी जो मारे गए हैं सेना के द्वारा, उन सभी आतंकियों को एक एक करोड़ रुपया देने का काम करेगी Congress. तो ये तो Congress के नेता ने कश्मीर में कहा है, हो सकता है कि यहाँ उनके जो नेता हैं वो अनभिज्ञ हों। देखिए Congress, एक कहावत है ना बिहार में, Congress और आरजेडी के विषय में परिप्रेक्ष्य में मैं बता रहा हूँ, एक फुटले फुटले एक का पेनिए नहीं, तो एक का तो पेनी गायब है और एक जो है वो फुटले फुटले है। तो ये कहाँ क्या बयान देते हैं ना, इनको कुछ समझ में नहीं आता। इनका कोई नेता सनातन विरोधी उन्मूलन सम्मेलन में चला जाता है, सनातन को खत्म करने की बात करता है, हिंदुत्व को मिटा देने की बात करता है, और मदरसा छाप गुंडा तंत्र में जा करके सनातन मान्यताओं में बसे हुए लोगों की संपत्ति बांटने की बात करता है। तो ऐसे ही लोग तो हैं ये Congress की जमात में, ये तो जमात है ना, एक ISIS से ज्यादा खतरनाक है Congress,
I S I S ज़्यादा खतरनाक है। चलिए एक आखिरी सवाल आपसे लेंगे।
निश्चित रूप से।
आ, हर मुद्दे को, अभी लोकसभा चुनाव आ रहा है, उस मुद्दे को लेकर कि आप लोग भारतीय जनता पार्टी जो है एनडीए या फिर कह सके तो एनडीए के साथ या बीजेपी के ही विरुद्ध में, अगेंस्ट में पूरा का पूरा पूरे की भारत की पार्टियाँ लग चुकी है। और सोचने वाली बात है कि आपके विपक्ष में वही पार्टियाँ हैं जो जिन पर ये इल्ज़ाम लगता आता है कि वो हिंदू के विपक्ष में काम करती है, तो क्या ये हिंदू बनाम भारत के विपक्ष है या फिर क्या है?
देखिए, दो बातें यहाँ निकल करके आती हैं। हम सबके साथ सबके विकास, सबकी उन्नति, सबकी तरक्की में विश्वास रखने वाले लोग हैं, लेकिन इस बात को बहुत अच्छे से समझना है कि इस देश में सौ करोड़ से भी ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो सनातन मान्यताओं में विश्वास रखते हैं और सनातन धर्म से आते हैं। और Congress ने क्या किया, कहीं ना कहीं सनातन को दबाने का काम किया, सनातन को खत्म करने का काम किया। सनातन विरोधी गतिविधियों में सबसे ज्यादा अगर कोई है तो वो Congress पार्टी और ये इंडी अलायंस के लोग हैं। इन लोगों ने कुछ एक लोगों को तुष्टीकरण के लिए मदरसा छाप कुछ लोगों को और जो गुंडा तंत्र जो कहीं ना कहीं मुसलमानों को बरगलाने का काम करते हैं, वैसे लोगों को इन लोगों ने प्रायोजित तरीके से बढ़ाने का काम किया। तो हम जब आप हमसे पूछते हैं तो 100 करोड़ की आबादी है इस देश में सनातन धर्म से आने वाले लोगों की, उनकी धार्मिक आस्थाएँ हैं, उनकी पूजा पद्धति है, उनका, उनके पर्व त्यौहार हैं, और उन पर्व त्योहारों की रक्षा के लिए अगर हम प्रतिबद्ध रहते हैं, उनके पूजा पद्धति और उनके धार्मिक आचार विचार और संस्कारों की रक्षा करने के लिए हम प्रतिबद्ध रहते हैं और सीना ठोक के कहते हैं कि प्रतिबद्ध हैं, और निश्चित रूप से सनातन के ऊपर अगर कोई उंगली उठाएगा, सनातन को नीचा दिखाने का काम करेगा और सनातन को तोड़ने का प्रयास करेगा, तो निश्चित रूप से ऐसे लोगों को जवाब जो है वो भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व तो देगा, क्योंकि देश के मूल तत्व में कहीं ना कहीं राम राज्य का उद्देश्य छिपा हुआ है।
और राम राज्य का उद्देश्य कहता है सबकी उन्नति और सबकी तरक्की। जो भारत को मां मानता है, भारत की भूमि पर उसका जन्म हुआ है, चाहे वो किसी भी पंथ, मजहब, संप्रदाय से आने वाला व्यक्ति है, उसकी रक्षा, उसके धार्मिक विचारों की रक्षा, उसके संस्कारों की रक्षा करना हमारा उद्देश्य है। और हमने 34 करोड़ लोगों को आयुष्मान भारत योजना के तहत जब लाभान्वित किया, तो क्या उस आयुष्मान भारत योजना के तहत लाभान्वित होने वाले जो लोग हैं, एक मिनट, उसमें सिर्फ हिंदू ही है क्या, उसमें मुसलमान नहीं है क्या? जब 34 करोड़ लोगों के खातों में डीबीटी के माध्यम से सीधा पैसा पहुंचा, तो क्या उसमें अन्य जाति के लोग नहीं है, अन्य धर्म को मानने वाले लोग नहीं है क्या? जब 25 करोड़ लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकाला गया, 80 करोड़ लोगों को जब सीधा उनके घर पे अनाज पहुंचाया गया, वो भी गरिमामयी पूर्वक, तो क्या उसमें अन्य धर्म को मानने वाले लोग नहीं है क्या? लेकिन जो भारत की जो सुरक्षा व्यवस्था है, भारत के ऊपर प्रश्न चिन्ह खड़े करेगा, जो रोहिंग्या के साथ खड़ा रहेगा, तो जिसको बहुत ज्यादा प्रेम रोहिंग्या से है, वो रोहिंग्या के घर चले जाए, वो बांग्लादेश चले जाए, वो पाकिस्तान चले जाए। इस, इतना ज्यादा प्रेम है Congress को, तो खुद जाके अपनी शाखा जो है वो पाकिस्तान में खोल ले।
एक हाँ। एक एक आखिरी सवाल लेंगे, छोटा सा सवाल है कि राम राज्य को लेकर आप लोग अक्सर अक्सर बातें करते रहते हैं, बीजेपी पर एलिगेशन लगते रहते हैं, ये आरोप लगते रहता है कि बीजेपी एक धर्म की पार्टी है। बात समझिएगा, एक धर्म की पार्टी है, वहीं पर आप लोग राम राज्य को लेकर बातें करते रहते हैं, मुस्लिम भी तो है, मुस्लिम को लेकर आप लोगों के मुंह से कभी नहीं निकलता है कि हाँ मुस्लिमों के लिए भी ये करेंगे। हाँ, आप लोग योजनाएं लाते हैं जिसमें हो सकता है मुसलमानों का लाभ हो, आप लोग जाति धर्म को लेकर योजनाएं नहीं लाते हैं, लेकिन इस बात से कितनी सहमति आप जताते हैं कि राम राज्य को लेकर अक्सर बातें होती है लेकिन मुसलमानों को लेकर बात नहीं होती है। सिख ईसाई की माइनॉरिटी है, चलिए मुसलमान तो उनसे ज़्यादा है ना।
देखिए, देश जो है ना, देश सबका है और देश 100 करोड़ से भी ज़्यादा सनातन मान्यताओं में बसे हुए लोग भारत में रहते हैं। हम सबकी बात करते हैं, हम योजनाओं को किसी एक जाति विशेष के लिए थोड़े ना लाते हैं, हम सबके लिए लाते हैं। और रही बात माइनॉरिटी की, तो आप देखेंगे तीन तलाक से आज़ादी किसने दिलाई? आज मुस्लिम माताएं बहनें सबसे ज़्यादा अगर खुश हैं और आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को वोट करती हैं, वो कहीं ना कहीं एक तंत्र के माध्यम से, जिस प्रकार से ये मदरसा छाप तंत्र के माध्यम से उनको प्रताड़ित किया जाता था, उनको ट्रिपल तलाक जैसे जघन्य चीज़ों में उनको फंसा के रखा जाता था, उससे आज़ादी किसने दिलाई? उसने तो, उससे तो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दिलवाई ना। तो आप कैसे कह सकते हैं कि हमने उनके लिए वेलफेयर योजनाएं जो है वो लेकर के नहीं आए? हम तो सबके लिए काम कर रहे हैं, पूरे देश के लिए काम कर रहे हैं। लेकिन जब बात एस सी एस टी के अधिकारों को छीन करके किसी एक मजहब के लोगों को देने की बात होगी और जानबूझकर ये जो कहीं ना कहीं जिनको आप फिरंगियों की मंडली बोल सकते हैं, Congress पार्टी की बात कर रहा हूं, ये फिरंगियों की जमात जो है अपने बीच में प्रतिस्पर्धा करने में लगी रहती है कि किसका पूंछ जो है वो सबसे ज्यादा हरा है, तो ऐसे लोगों पे तो शक तो होगा ही ना।
चलिए, सुमित शशांक जी हमारे साथ जुड़े हुए थे, खास हमने इनसे बातचीत की। अक्सर हम आते हैं मुद्दों को लेकर। इस समय का जो मुद्दा था आप विजुअल में देख सकते हैं, वीडियो ज़्यादा लंबा हो गया है तो जो भी कुछ हमने इनसे बातचीत किया वीडियो में देख सकते हैं। ये थी आज की रिपोर्ट। बाकी और तमाम खबरों के सब बने और देखते रहेंगे ट्वेंटी फोर। मैंने अपने सभी के साथ। धन्यवाद।